Hello everyone, 20th question start करते हैं, देखे, question है, at which place did महात्मा बुद्धा give his first धर्म चक्र प्रवर्तना, ठीक है, पहली बार कौन सी जगे पे महात्मा बुद्धा ने धर्म चक्र प्रवर्तन दिया था, ठीक है, options देखते हैं, option है, लुम्बिनी, सारनाथ, पाटली पुत्र और वैशाली, तो सेर्मन दिया था, ठीक है, इसको बोलते हैं, धर्म चक्र प्रवर्तन, तो देखते हैं, explanation, after his enlightenment in बोद्ध गया, बुद्धा went to सारनाथ, and where he delivered his first sermon, which is known in पाली as धर्म चक्र प्रवर्तन, तो हमने देखते हैं, था last class में इसको, कि जो है, पाली में, जो first sermon होता है, उसको धर्म चक्र प्रवर्तन बोलते हैं, ठीक है, next है, where did बुद्धा pleased his first sermon, same question है, सारनाथ में first sermon दिया था, कहाँ पे, डियर पार्क में, ठीक है, दूसरा question देखते है, who gave his first sermon in सारनाथ, वही question पूछ रहा है, किस ने दिया था पहला sermon, तो महात्मा बुद्ध ने दिया था, next question है, महात्मा गौतम बुद्धा gave his first sermon at, कहाँ पे, सारनाथ में है, ठीक है, ये question बार-बार repeat हो रहा है, आप एक बार ध्यान रखियेगा, इस पे, the Buddhist text धर्म चक्र प्रवर्तना is known as, ठीक है, अब फिर से वही question कि धर्म चक्र प्रवर्तन को क्या कहते हैं, क्या है ये धर्म चक्र प्रवर्तन, option है, बुद्धा साइट, बुद्धा's religious norms, बुद्धा's rituals, या फिर first sermon at सारनाथ, तो सारनाथ में पहला sermon ही कहा जाता है, धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है, फिर से उसी पे question है, धर्म चक्र प्रवर्तन was performed at, कहां पे सारनाथ, ठीक है, नेक्स्ट है, गौतम बुद्धा gave his maximum sermons at which place, अब इसका answer अलग हो जाएगा, जो सबसे जादा sermons, सबसे जादा उपदेश, किस जगे पे बुद्धा ने दिया, आपका option है वैसाली, श्रावस्ती, कोशामबी और राजग्रहा, तो सबसे जादा जो देश है उन्होंने स्रावस्ती में दिया, ठीक है ना, आजकल स्रावस्ती में education की हाला था, आप देख रहे हैं क्या है, उस टाइम सबसे जादा उपदेश श्रावस्ती में ही दिये गया थे, ठीक तो वो कौशल की एरिया से, ठीक है ना, कौशला की एरिया से ठेक, और यिन्होंने सबसे जादा जो सेरमन, अपने सबसे जादा उपदेश जो है, वो श्रावस्ती में दिया था, ठीक है, श्रावस्ती क्या है, बुद्धेया की सबसेशայक्रहा, राज था ऊसकी capital है, ठीक है तो next question देखते हैं बुद्धा and बुद्धा had visited कौशामभी during the rain off ठीक है किसके राज्यकाल में बुद्ध भगवान कौशामभी को विजिट किये ठीक है किसके देखते हैं बोधी देखे इसमें option जो सीधा सीधा होना चाहिए वो है उदाइन ठीक है ना तो उदाइन ठीक है अब देखें हम बहुत दादा टाइम नहीं वेस्ट करते हुए देखें ध्यान से देखेंगा explanation गौतम बुद्धा visited कौशामभी during the rain of the king उदाइन कभ वहाँ इसके पहले आठ बार और कहीं वो रेस्ट कर चुके थे नौवी बार ये जो है कहां पर कौशामभी में आते हैं रेस्ट करने के लिए और इस टाइम वहां के जो राजा होते हैं वो होते हैं उदाइन ठीक है ना अब सबसे पहला कोशन बन सकता है कि कौन सा रेस्टिंग प्लेस था तो ये नाइन रेस्टिंग प्लेस था ठीक है दूसरा क्या है किसके इंफ्लूएंस में जो उदाइन होते हैं वो बुद्धिजम में कनवर्ट हो जाते हैं तो वो होते हैं पिंडोला भरत्वाज किसके पिंडोला भरत्वाज के ठीक है अब जब वो इंफ्लूएंस हो जाते हैं इतना तो वो घोषित राम विहार एक विहार होता है उसको जो है डोनेट कर देते हैं किसको भिक्षु संग को ठीक है नेक्स जो कोशन है वो है फस्ट बॉधिस्ट कॉन्फरेंस आफ्र देथ ओप द बुध्धा वास प्रिसाइडट ओवर बाइ जो पहला बुधिस्ट कॉन्फरेंस होता है कब बुद्धा की डिथ के बाद वो कौन प्रिसाइट करता है ठीके न वो उसका चेर्मेन कौन होता है तो देखिए उसका चेर्मेन देखने से पहले हम option एक बार देख लेते हैं क्या है धर्म सेना अजात सत्रू नाग सेना या क्या होगा महा कश्यपा ठीके न तो जो सही उत कौनफरेंस होता है बुद्धिस कौनफरेंस होता है उसकी जो चेर्मेन होते हैं प्रेसिजेंट होते हैं वो होते हैं महा कश्यप एक बार explanation देखते हैं थीके जब बगवान का महा पर निर्वान हो जाता है तो अंडर दे पैट्रोंच अजात सत्रू विद मौंग महा कश्यप प्रिसाइड़ एड राजगरी अब बहुत इंपोर्टेंट इसमें पॉइंट है देखते हैं पूछेंगे कि उस टाइम कौन किंग था ठीके तो किं कौन था अजात सत्रू थे मौंग कौन थे जो प्रिसाइड किये थे वो महा कश्यप थे और कहां पर यह हुआ था यह राजगरी में हुआ था तो यह तीन चीज़ें बहुत इंपोर्टेंट है जैसे ही भगवान बुद्ध का महा परविनिर्वान होता है अजात सत्रू जो सब्ध परनी केव में यह यह conference होता है आईडिया क्या होता है इस conference के पीछे तो यह यह होता है to preserve बुद्धास teaching सुत्ता and rules of disciples भीनेया ठीक है क्या preserve करना होता है जो बुद्ध भगवान की teachings होती है उनको preserve करना होता है और teachings क्या बोलते है सुत्ता और disciples के लिए जो rules और regulation होते कि उनको कैसे आगे की life lead करनी है कैसे जो है बुद्धिजम को आगे लोगों को समझाना है तो वो जो चीजे होती है उसको बोलते है विनय ठीक है मतलब rules or regulations विनय और जो बुद्धास की teaching होती है that is called सुथा तो सुथ और विनय को क्या करना होता है उनको preserve करना होता है ठीक है आगे देखते है आनन्द one of the great disciples of buddha recited सुथा and उपाली another disciple recited विनया ठीक है ना तो देखे जो आनन्द होते हैं मैंने बताया था ना आनन्द जो बुद्ध भगवान होते हैं उनके बहुत जो दो शिश्य होते हैं तो उसमें से आनन्द और उपाली बहुत ही important लोग होते हैं जो है who is very much attached to the buddha ठीक है नो तो कौन होते हैं आनन्द और उपाली तो आनन्द क्या करते हैं आनन्द सुथ को उसको क्या करते हैं compile करते हैं और उपाली को किसको करते हैं विनय को याद रखेगा आनंद किसको? सुत्त को सुत्त मतलब क्या है? बुद्धास टीचिंग और उपाली क्या करते है? विने विने मतलब क्या होते है? रूल्स और रेगुलेशन जो होते हैं किसके लिए? डिसाइपल सिश्यों के लिए ठीक है? नेक्स देखते हैं कंवीन हंड़ेड और वन हंड़ेड टैन यहर्स Québec Map Nirmalna death of the Buddha at Vaisali ध्यान रखेगा जो पहला जो होता है वो राजगिर में होता है राजग्रिण्स जों होता है और जो दूसरा होता है वह कहां पे होगा वह वैशाली में होता है और पहले conference के 100 या 110 साल बाद दूसरा conference होता है जो होता है वैशाली में थर्ड बुद्धिस जो council होती है वो कहा होती है वो अशोक के period में अशोक के reign में होती है और वो पाटली पुत्र में होती है चौथी बुद्धिस council कहा होती है कुंडलवन कुंडलवन कहा है कश्मीर में ठीक है और कनिश्क जो होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं वो प्रसाइट करते हैं आपकी काउंसलियर कॉन्फरेंस को ठीक है कौन conclude करता है first bodhic council हमने अभी देखा था महाकसब ठीक है तो महाकसब जो है प्रिसाइट करते हैं first bodhic council को अब देखते हैं सब्तकर्णी cave is situated in जो सब्तकर्णी cave है वो कहां situated है तो देखिए option है हमारा सांची, नालंदा, राजग्रिह और पावापुरी तो सब्तकर्णी cave जो है वो राजग्रिह में situated है सब्तकर्णी cave is in राजग्रिह एकदम से याद होना चाहिए ठीक है सब्तकर्णी cave is situated in नालंदा district बिहार and located in the form of three shallow fishers in the cliff near the top of the राजग्र अब आपको इतना ज़्यादा location आपको नहीं जाना कि कहाँ पे फिसर है और clip में कहाँ पे located है ये सब्तकर्णी cave तो आप जानीजे कि राजग्रिह या राजग्रिह के जो mountains है ठीक है ना वहाँ पे जो है आपका बिहार में सब्तकर्णी cave located है ठीक है next question देखते है who among the following presided over the Buddhist council held during the reign of Kanishka at Kashmir मैंने देखा था दो जो है president थे co-chair किया गया था ये तो कौन था Kanishka के टाइम पे वासुमित्र थे और एक कौन थे अस्वगोस दोनों लोग मिलके किये थे जैसे अभी last वाले हमने उसमें देखा था question में की वादस्वमित्र और अश्वगहोस दोनों लोगों ने कुंडल अश्वगोशा ठीक है तो अश्वगोश होगा तो वह भी लगाएंगे तो कोई जो है प्रॉब्लम नहीं है वो डेपटी जो है थे जो कोचेर थे ठीक है दिस काउंसल डिस्टिंट्ली डिवाइड दे बुद्धिस्म इंटो तो सेक्स नमली दे महायाना अन हीनियाना अट इ रचमीर में कुंडलवन में होता है कनिशक के साशनकाल में होता है जो कुशान के एक रूलर होते हैं और वहां पे आगे हम देखेंगे question आएगा इस तरीके का next है Mahayana sect and Buddhism emerged during the rain of ठीक है किसके rain में Mahayana Buddhism emerged हुआ ठीक है तो Kanishka के rain में अभी हमने देखा Kanishka 4th वाले में Kanishka के time पर ही ये 2 part में divide होता है Mahayana and Hinayana ठीक है next question देखते हैं the Buddhist council during the rain of Kanishka was held at कहां पर Kashmir में बल्कुल सही next question देखते है the 4th Buddhist council 4th Buddhist council which was held in Kashmir during the rain of which king Kanishka देखा है आपने बार बार 4th Buddhist council was held during the rain of किसके Kanishka next question भी same ही है ठीक है अब देखते हैं next 4th Buddhist council were held in the following places arrange them in chronological order by using the court given below ठीक है तो सबसे पहला कौन सा कब हुआ था हमारा Buddhist council देखते हैं सबसे पहला कहां हुआ था राजगीर में हुआ था ठीक है सबसे last कहां हुआ था कुंडलवन में हुआ था फिर राजगीर के बाद साथ पार्टली पुत्र में कुंडलवन अब इसके जो है वो भी बहुत सारे हैं जिससे बना के अपने आप को समझने के लिए बनाए जाता है तो आप देख लीजएगा तो राजगीर वैशाली पाटली पुत्र पाटली पुत्र एंड कुंडलवन ठीक हैं देखते हैं कौण पुसाइट की है था सबा करने जो तीसरा बुद्धिस काउंसिल होता है वो का अशोग के रिन में पाटली पुत्र में होता है बलकुल सही हाँ मैं तुड़ा सा कन्फ्यूज इसमें इसमें नहीं होना है तो ये अशोग के रिन में पाटली पुत्र में हुआ था And fourth जो Buddhist council है वो कहां हुआ था करिशका और कश्मीर में हुआ था करिशका के rain में हुआ था Next question देखते हैं Second Buddhist council कहा हुआ था तो वैशाली में हुआ था ठीक है वैशाली में कौन था किसके शाष्न काल में हुआ था प्रशाली में यह बताना है 100 साल बाद हुआ था और काला शोप थे और सबाकर्णी जह है वो उसके प्रेसिडेंट थे नेक्स्ट यह वेर्वाज थोर्ड बुद्धिस काउंसिल है ठीक है तो तीसरा जो था पाटली पुत्र में हुआ था अशोका के रेन में हुआ था ठीक है ठीक है 40th question और last question जो है वो है the first Buddhist council was held in which which in the following cities कहां पर हुआ था नालंदा गया बौद गया राजगीर तो हमने देखा जो first था वो आजाद सत्र के टाइम पर राजगीर में हुआ था ठीक है राजगीर या राजग्रह आए का दोनों ही सेम है तो अपने साब से आप देखके लगा दीजेगा thank you so much for watching next के जो questions है 20 questions वो next वाले वीडियो में देखते हैं thank you